ग्राम रानी बड़ौद में इलाही माता मंदिर प्रांगण में साध्वी वैष्णवी देवी के मुखारविंद से चल रही श्री राम कथा के तृतीय दिवस में भगवान श्री राम का जन्मोत्सव धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर कथा पंडाल में श्रोताओं के साथ भगवान श्री राम का पूजन अर्चन भी किया गया। श्री राम कथा के दौरान साध्वी वैष्णवी देवी ने कहा कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर बचन न जाई। अर्थात राजा रघु के वंशज भगवान श्री राम जो कि एक मर्यादा पुरुषोत्तम थे, उन्हीं के वंश में एक महान सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र भी हुए, जिनके दरबार से कोई भी व्यक्ति खाली नहीं लौटा। जो भी राजा से मांगता, राजा बिना किसी परेशानी के खुशी खुशी मांगने वाले की इच्छा पूरी करते थे। सत्यवादी होने का राजा हरिश्चंद्र ने इतना बड़ा प्रमाण दिया कि उन्होंने अपना राज्य भी दान कर दिया और अपनी पत्नी तारा तथा पुत्र रोहित को भी बेच दिया और अंत में स्वयं भी बिक गए, लेकिन सत्य से विचलित नहीं हुए। राम कथा के दौरान कथा के अंत में भगवान श्री राम का जन्मोत्सव धूमधाम के साथ मनाया गया। शुजालपुर से रमेश राजपूत की रिपोर्ट।